अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम O Captain My Captain के ताल्लुक़ से जानेंगे और उसके बाद इनके चंद लाइनों को हम ट्रांसलेट हम ट्रांसलेट करेंगे इंशाअल्लाह। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अबाउट द पोएम, नज़्म के ताल्लुक़ से। The poet is very sad on the death of the famous American president. To be very sad on के माने होते हैं काफ़ी गमज़दा होना किसी चीज़ पर। The poet is very sad, शायर काफ़ी गमज़दा है। On the death of the famous American president, America के मशहूर सदर के मौत पर, इब्राहिम लिंकन के। So he imagines imagines President coming to the shore on a ship after victory in the American Civil War. इसीलिए वो ख्याल ख्याल करता है कि सदर आ रहे हैं साहिल समंदर पर एक एक जहाज़ पर, आफ्टर विक्ट्री फ़तेहयाबी के बाद, in the American Civil War America के खाना जंगी में। तो आप देखेंगे इमेजिन इमेजिन माने होते हैं ख्याल करना, सोचना। शोर माने होता है साहिल समंदर, यानी बीच के माने में। On a ship on a ship ship माने होते हैं पानी का, पानी की जहाज़। विक्ट्री विक्ट्री मीन्स होती है मतलब फ़तेहयाबी। In the American Civil War, civil war के माने होते हैं खाना जंगी। ओके, सो ही इमेजिन्स, इसीलिए वो इमेजिन इमेजिन करता है प्रेसिडेंट इब्राहिम लिंकन को आते हुए साहिल समंदर पर एक जहाज़ पे अमेरिकन अमेरिका के खाना जंगी में फ़तेहयाबी के बाद। द पोएट थिंक्स, शायर सोचता है, that the fearful event of the Civil War is ended, कि खाना जंगी का एक खौफनाक वाक़या हादसा ख़त्म हो गया है। And ship has reached its destination, और जहाज़ अपने मंजिल अपने मंजिल मकसूद तक पहुँच चुकी है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि फियरफुल फियरफुल के माने होते हैं खौफनाक इवेंट इवेंट मीन्स होता है वाक़या टू बी एंडेड मीन्स ख़त्म हो जाना एंड टू रीच रीच माने होता है पहुँचना। डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन माने होता है मंजिल मकसूद। ओके the poet thinks शायर सोचता है that the fearful event of the civil war कि खाना जंगी का एक खौफनाक वाक़या is ended ख़त्म हो गया है and ship has reached its it destination और जहाज़ अपने मंजिल मकसूद को आ चुकी है। The people are wild with joy और लड़ और लोग काफ़ी खुश हैं, काफ़ी उत्साहित हैं टू welcome him उनका इस्तकबाल करने के लिए एंड टू सेलिब्रेट विक्ट्री और फ़तेह को सेलिब्रेट करने के लिए। ओके तो यहाँ पर आप देखेंगे वाइल्ड विथ जॉय मीन्स काफ़ी खुश होना। Welcome means इस्तकबाल करना टू सेलिब्रेट मीन्स मनाना। विक्ट्री मीन्स फ़तेह। The people are wild with joy लोग बहुत ही खुश हैं टू welcome him उनका इस्तकबाल करने के लिए एंड टू सेलिब्रेट विक्ट्री और फ़तेह याबी को मनाने के लिए। यानी यहाँ पर जो शायर है वो अमेरिका को एक जहाज़ के तौर पे इमेजिन इमेजिन कर रहा है। और उसके ताल्लुक से अमेरिका में जो से अमेरिका के अंदर जो सिविल वार मतलब छिड़ी थी, वो ख़त्म हो जाने के बाद लोग बहुत यानी मतलब खुश होते हैं और उनका इस्तकबाल करना चाहते हैं उनके इस इस फ़तेहयाबी पर। तो आइए आगे चलते हैं। The poet is very warmed with grief at this most sudden and and tragic happening और शायर काफ़ी मुतासर होता है इस दुख के साथ दुख के साथ at this most sudden and tragic happening इस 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 बहुत ही अचानक और अलमनाक वाक़े पर। यानी ये जो इब्राहिम लिंकन थे, इनकी वफ़ात पर शायर काफ़ी गमज़दा हुआ और वो काफ़ी टेंशन में हुए, ओवरवेल्म्ड हुए इस अलमनाक अचानक वाक़ये के ज़रिए से। तो यहाँ पर आप देखेंगे टू बी ओवरवेल्म्ड माने होता है टू बी वेरी अफेक्टेड, यानी काफ़ी मुतासर होना। ग्रीफ के माने होता है sadness, sorrow, okay. And sudden के माने होते हैं अचानक, एंड ट्रेजिक मीन्स होता है अमल अलमनाक। ट्रेजिक हैपनिंग अमलनाक वाक़या, अलमनाक वाक़या, sorry. Yes, uh, broken hearted, he walks all along with heavy steps around the body of the departed uh, president. To, uh, with broken heart यानी टूटे हुए दिल के साथ, he walks all along with the heavy, वो चलते हैं चारों तरफ मतलब भारी पाँव के साथ प्रेसिडेंट के वफ़ात पा जाने के बाद, यानी मतलब वफ़ात पाए हुए प्रेसिडेंट के बॉडी के चारों तरफ वो अपने भारी पाँव के साथ चलते हैं। Okay, heavy means heavy steps means भारी पाँव, एंड डिपार्टेड मीन्स यानी died, died president, departed president. He walks all along, वो साथ में चलते हैं विथ हैवी स्टेप्स, भरे पाँव से, around the body of the departed president, सदर के वफ़ात पाए हुए सदर के बॉडी के चारों तरफ। तो यहाँ पर इस शेर के अंदर अमेरिका के सिविल वार के ताल्लुक से बात की गई है और उसके फ़तेहयाबी को सेलिब्रेट किया गया है और शायर Abraham Lincoln the most famous president of America के मौत पर वो बहुत ही गमगीन हैं और इसी चीज़ को वो इस शेर के अंदर बयान कर रहे हैं। तो अबाउट द पोएम जान लेने के बाद आइए अब शेर के चंद लाइन का अल्फाज मानी और उसका ट्रांसलेशन समझते हैं। O Captain, my Captain, our fearful trip is done. The ship has weathered every rock. The prize we sought is won. The port is near, the bells I hear.
The people are exulting while follow eyes the steady keel, the vessel grim and daring. But oh heart, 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 oh the bleeding drops of red, where on the deck my captain lies, fallen cold and dead. तो आज यहाँ तक हम इस पोएम का ट्रांसलेशन और फार्स मीनिंग जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। O captain my captain our fearful trip is done. ओ कप्तान मेरे कप्तान our fearful trip हमारा खौफनाक सफ़र is done मुकम्मल हो चुका है। फेयरफुल ट्रिप मीन्स खौफनाक सफ़र। Is done means to be done means to be completed. ऐ ऐ कप्तान, ऐ मेरे कप्तान, हमारा खौफनाक सफ़र ख़त्म हो चुका है। The ship has weathered every rock और जहाज़ ने हर हर चट्टान का सामना किया और वो, वो पार किया उसने उसे। तो तो यहाँ पर यानी वेदर के माने होते हैं मुश्किलात का सामना करना और सामना करके वहाँ से गुज़र जाना। तो the ship ship means मतलब जहाज़, rock means wreck, wreck means मतलब रास्ता, wreck wreck okay every wreck. The ship has weathered every wreck और जहाज़ ने हर मुश्किल रास्ते को तय किया। The prize we sought is won, इनाम जिसको हम खोजते थे वो जीत लिया गया है। The port is near, बंदरगाह करीब ही है। The bells I hear और घंटियों को मैं सुन रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे the prize के माने होते हैं इनाम, and sought seek, sought sought seeking के माने होते हैं तलाश करना, ओके या खोजना। The prize we साट वो इनाम जिसको हम खोज रहे थे या खोजते थे वो जीत ली गई है। The port and port means होता है बंदरगाह। Is near बंदरगाह पास ही है। The bells I hear घंटियों को मैं मैं सुनता हूँ। आगे चलते हैं। The people all exulting सारे लोग बहुत ही खुश हैं। Okay exulting means to be very happy the people all exulting सारे लोग काफ़ी खुश हैं। While follow while follow eyes the steady keel वहीं पर आँखें पीछा करती हैं मज़बूत कीलों की। यानी और यानी लोग तो काफ़ी मतलब खुश हैं, लेकिन उनकी जो आँखें हैं, उस प्रेसिडेंट के शिप के कील को गौर से देख रही हैं। ओके? तो यहाँ पर फॉलो मीन्स मतलब पीछा करना, स्टेडी मीन्स मज़बूत, कील माने काटी। The vessel grim and daring vessel means होता है पानी का जहाज़ एंड ग्रिम मीन्स होता है very sad and daring means Bahadur. But O heart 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 all the bleeding drops of red where on the deck my captain lies fallen cold and dead. तो यहाँ पर शायर कहता है the vessel Grimm मतलब जो पानी की जहाज़ है वो काफ़ी टेंशन में है एंड डेयरिंग लेकिन वो टेंशन के साथ साथ बहुत ही बहादुर है, हर हर परेशानियों का सामना कर सकती है। बट ओ हार्ट लेकिन ए दिल ए दिल ए दिल O the bleeding drops of red और ए सफ़ेद खून के बू और ए लाल बहते हुए खूनों के कतरों। Where on the deck my captain lies कहाँ पर हमारा जो कप्तान है वो जहाज़ के ऊपर लेटा हुआ है। फॉलन कोल्ड एंड डेड मर के और ठंडा होकर के गिर के। ओके तो यहाँ पर आपने देखा ब्लीडिंग के माने होते हैं खून बहना। एंड ड्रॉप्स ऑफ़ रेड यानी लाल रंग के बूंदों के खून गिरना। Where on the deck deck माने होता है upper side of the ship यानी जहाज़ का जो ऊपरी हिस्सा होता है, सहन होता है, उसको हम क्या कहते हैं, डेक कहते हैं। लाइज माने लेटा हुआ होना, फॉलन माने मतलब गिर करके, कोल्ड मीन्स ठंडा एंड डेड माने मौत। तो आइए इसके ट्रांसलेशन को देखते हैं।
But O heart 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 लेकिन ए दिल ए दिल ए दिल O the bleeding drops of red और ए लाल खून के बूंदों Where on the deck my captain lies हमारा कप्तान जहाज़ के किस ऊपरी हिस्से पर लेटा हुआ है, मर के और ठंडा हो के गिर करके। तो I hope that you understood today's lesson, its words and meanings and and translation. फिर मिलते हैं अगले लेसन के साथ। अस्सलाम वालेकुम टिल then.